हेलो दोस्तो आज हम बात करेंगे शाओमी के अपकमिंग स्मार्टफोन के बारे में तो दोस्तो रेड़ी नौट सेवन चाइना में ओलरी लॉंच कर दिया है 10 जनुरी 2019 को और अभी कुछ ही दिनों में आपको नौट सेवन प्रो भी चाइना में लॉंच देखने को मिल जाएगा और उसके कुछ दिनों के बाद ही इंडिया में दोनों स्मार्टफोन आपको देखने को मिल जाएगे तो यहाँ पर अभी नूज सामने निकल कर आई है कि जो आपकी Redmi Note 7 and Redmi Note 7 Pro में जो कमिया रह गई थी उन कमियों को यहाँ पर दूर करने के लिए Xiaomi एक ऐसा All-Rounder फोन यहाँ पर लाने वाला है जिसका की नाम होगा Redmi X जो जो आपने स्पेसिफिकेशन सोचे हैं जैसे कि इन डिस्पले फिंगर्पिंट स्कैनर आपको एक और भी बढ़िया प्रोसेसर पंच होल डिस्पले तो सब कुछ यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा दोस्तो इस फोन का नाम रहने वाला है Redmi X तो बात करेंगे इस फोन की फुल स्पेसिफिकेशन के बारे में लॉंच डेट के बारे में और कितना इसका प्राइस हो सकता है तो वीडियो इंट्रेस्टिंग होगी तो वीडियो को आप एंड तक पूरा ज़रूर से देखते रहे यहां पर गाइस Redmi का Redmi Note 7 ओलरडी चाइना में 10 जनवरी 2019 को लॉंच हो चुका है और जल्दी आपको 10 February तक चाइना में Redmi Note 7 Pro भी लॉंच देखने को मिल जाएगा तो यहां पर गाइस अभी Redmi की तरफ से एक और स्मार्टपोन आपको जल्दी लॉंच देखने को मिलेगा वो भी February के महिने के अंदर और गाइस मैं आपको बता दूँ यह एक optional news है और इस स्मार्टपोन का नाम रहने वाला है Redmi X तो यहां पर आपको कुछ ऐसे features मिलने वाले हैं जो कि Redmi Note 7 और Redmi Note 7 Pro में भी आपको देखने को नहीं मिलते तो गाइस नोट आउट दोनों स्मार्टपोन काफी अच्छे हैं अपनी price range में लेकिन Redmi X में आपको काफी सारे अलग features देखने को मिल जाएंगे अगर गाइस हम बात करें इस फोन के डिस्पले के बारे में तो बताया गया कि 6.3 इंचीज की एक Full HD Plus वाली पंच होल डिस्पले देखने को मिलेगी वो भी Corning Gorilla Glass 5 की protection के साथ तो गाइस यहाँ पर Redmi का पहला ऐसा smartphone है जिसमें कि आपको इन डिस्पले यहाँ पर camera देखने को मिलेगा यानि पंच होल वाला डिस्पले आपको यहाँ पर design देखने को मिल जाएगा जो कि एक काफी बड़ा upgradation आप इसे बोल सकते हैं तो कमाल की डिस्पले आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी Redmi Note 7 & Redmi Note 7 Pro के comparison में तो यहाँ पर गाइस अगर हम बात करूँ back design के बारे में तो सेम आपको Note 7, Note 7 Pro वाला design देखने को मिल जाएगा और अगर हम बात करूँ इस फोन के camera के बारे में तो 48MP का आपको यहाँ भी camera sensor देखने को मिल जाएगा Sony का IMX586 वाला तो यह एक actual 48MP का camera sensor है तो कमाल की आपको यहाँ पर photos वगरा capture प्रोवाइड करके यह smartphone देने वाला है गाइज अगर हम बात करें इस phone की selfie के बारे में तो यहाँ पर 20MP की selfie आपको इस phone में देखने को मिल सकती है गाइज अगर हम बात करें इस phone की performance के बारे में तो यहाँ डाउट performance काफी कमाल की रहने वाली है आपको यहाँ पर मिलेगा snapdragon का 710 का processor यानी नोट 7 में 660, नोट 7 Pro में 675 एंड इसमें आपको 710 का processor देखने को मिल जाएगा सेम यार वही सारे features देखने को मिलेगे जो की नोट 7, नोट 7 Pro में आपको देखने को मिलते हैं Android Pie out of the box MIUI 10.2 के update के साथ आपको यह phone देखने को मिलेगा बात करूँ गाइस fingerprint की तो यहाँ पर बताया गया कि in display fingerprint scanner आपको Redmi X में देखने को मिलने वाला है तो गाइस actually में Xiaomi का पहला ऐसा smartphone रहने वाला है जिसमें आपको पंच ओल डिजाइन भी देखने को मिलेगा और साथ इंड डिस्प्लेइ फिंगरपिंट स्कैनर भी देखने को मिल जाएगा गाइस आपको बात करूँ इस फोन के प्राइस के बारे में तो यार इस फोन का प्राइस रहने वाला है वह 15,000 से उपर आपको देखने को मिलेग और बताया गया कि अब की बार आपको यहां पर 8GB वाला वेरेंट भी लोंच देखने को मिल सकता है 64GB इंटरनल स्टोरेज 128GB इंटरनल स्टोरेज के ओप्शन के साथ इस फोन के मैं और और प्राइस के बारें बात करूं जो इसका बेस वेरेंट है आपको सतरा हजार रुपए के आसपास लोंच देखने को मिल सकता है पौर जी बी रहेंट वाला वेरेंट है वह आपको को चाइना में दिखा जाएगा और साथी साथ आपको यहां पर रेड़ वी नोट से प्रोबी इसके साथ लोंच देखने को मिल सकता है तो यहां पर काफी सारे पोश्टर्स एंड लिक सामने निकल कराई यह रेड़ भी एक्स के बारे में तो सारी मैंने आपको बता दिये जो जो यहां पर लिक सामने निकल कराई थी जगर हम बात करूं इंडिया लॉंच डेट के बारे में तो मार्च में यह फून आपको लॉंच देखने को मिलेगा मार्च एंड या फिर अप्रैल की स्टार्टिंग में तो आप मुझे कमेंड बोक्स में नीचे जरूर बताए क्या आप रेडबी नोट 7 परो लेना चाहेंगे या फिर रेडबी एक्स तो आपको बता दो दोनों स्मार्टफोन के बेस वेरिंट में कम से कम आपको तीन हजार रुपे का अंतर देखने को मिल जाएगा तो जुरूर से आप कमेंड बोक्स में बताएज अगर इस फोन के अपर में और कोई कंफर्म न्यूज यहां पर सामने निकल कर आएगी तो वह भी आपको हमारे चैनल पर देखने को मिल जाएगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए शाथ में वीडियो को लाइक कर दीजिए और बैल आइकन को जोरू से प्रेस कर दीजिए तो आज की इस वीडियो में के लिए इतना ही मिलेंगे नेक्ट वीडियो में तब तक लिए बाइबाइ दोस्तों जैए ही जैबारा टेक केर